वो तो एक परवाज़ है, पुरज़ोर एक आवाज़ है, खामोशियों की है ज़ुबां, चल दे तू चल दे कारवां, वो है जहाँ वो है जहाँ, लगती है जैसे आसमां, वो है यही वो रोशनी। Tejasvini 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 Tejasvini.
नमस्कार, Tejasvini में आप सभी का स्वागत है। कहते हैं कि आत्मविश्वास, लगन और मेहनत से जिंदगी में कुछ भी हासिल किया जा सकता है और इसी का उदाहरण है इस बार की सिविल सर्विसेज की टॉपर, जिन्होंने तमाम शारीरिक अक्षमताओं को पीछे छोड़कर उनसे लोहा लेकर वो आगे बढ़ी और बन गई इस बार की सिविल सर्विसेज की टॉपर। और ऐसी महिला, बल्कि पहली महिला होने का उनको खिताब या गौरव भी उनको हासिल हो गया। जी हाँ, हमारी आज की Tejasvini Ira Singhal.
कुछ कर गुजरने की जिद, हार न मानने का जज्बा और अदम्य इच्छा शक्ति, ये कुछ ऐसे असाधारण गुण हैं जो किसी एक इंसान में एक साथ विरले ही दिखते हैं। और अगर इन सब का एक साथ शुमार हो जाए तो उसे हम Ira Singhal के अलावा और क्या कह सकते हैं। Ira Singhal सिविल सेवा परीक्षा की इस साल की टॉपर, शारीरिक तौर से अक्षम लेकिन जनरल कैटेगरी की भारतीय सिविल सेवा परीक्षा की पहली महिला टॉपर। स्पाइन संबंधी डिसऑर्डर से ग्रस्त ईरा ने 2010 की सिविल सेवा परीक्षा में भी सफलता पाई थी, लेकिन अजब विडंबना रही कि इस शारीरिक अशक्तता के कारण उन्हें पोस्टिंग नहीं दी गई। ईरा ने हार नहीं मानी और अपने केस को सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल में लड़ा और अंततः 2014 में पोस्टिंग हासिल की। ये महज ईरा का कुछ कर गुजरने का हौसला ही था जिसने आज उसे इस मकाम तक पहुंचा दिया। स्पेनिश टीचिंग के अलावा पूर्व में मल्टीनेशनल में काम कर चुकी कंप्यूटर साइंटिस्ट और एमबीए Ira Singhal हैं हमारी आज की Tejasvini.
तो आइए मुलाकात करते हैं इस बार की सिविल सर्विसेज की टॉपर Ira Singhal से और जानते हैं उनकी जिंदगी के तमाम पहलुओं के बारे में। बहुत बहुत स्वागत है और बहुत बहुत बधाई है, बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं हमारी तरफ से ईरा।
धन्यवाद।
तो ईरा, इतने सारी आपने ये जो अचीव किया है, मतलब सिविल सर्विसेज में आपने टॉप किया है, तमाम बाधाओं को आपने पार किया है, करोड़ों लोगों के लिए आप एक इंस्पिरेशन, एक प्रकाश पुंज की तरह उनके सामने आज खड़ी हुई हैं। आ, कैसा लग रहा है, इतना सब कुछ छप रहा है, इतना सब कुछ बताया जा रहा है आपके बारे में, क्या उसको देख सुन रही हैं आप?
नहीं, मैंने अभी तक कोई भी अखबार नहीं पढ़ा है, मैंने कोई टीवी चैनल नहीं देखा है और मैं शायद कोई मैगज़ीन भी नहीं, नहीं पढ़ूंगी आगे भी।
मतलब ये कि आप हमारा इंटरव्यू भी नहीं देखेंगे?
नहीं।
<laughs> क्यों? क्या, क्या, क्या वजह है?
आ, नहीं, मुझे लगता है मुझे जो कहना है मुझे वो मैं कह रही हूँ, पर अपने आप को बार बार देख के मैं क्या अचीव करूँगी, उससे क्या फ़र्क पड़ता है?
हम्म हम्म
मतलब आप अपनी तस्वीर क्यों देखना चाहते हैं बार बार?
हम्म
तो इसलिए। और अ, शायद अगर आप इतना ज़्यादा मीडिया में जा रहे हैं जितना मैं जा रही हूँ, और आप उसको देख के ये मानने लगते हैं शायद कि मैं कुछ बड़ा इंसान हूँ, जबकि मेरे हिसाब से मैं कोई नहीं हूँ और मैंने कुछ ऐसा अचीव नहीं किया है अपने हिसाब से।
हम्म।
मुझे जो करना था वो तो अभी बचा है, ये तो पहला स्टेप है टू एक्चुअली अचीव जो मैं यहाँ करने आई थी।
अच्छा, ये बताइए, इतनी ज़्यादा डाउन टू अर्थ कैसे हैं आप?
आ,
आजकल तो लोग लोगों के पास कुछ नहीं होता तो वो हवा में उड़ने लगते हैं। कैसे ये ये जो ये जो एक ट्रेनिंग आपकी हुई है और जो संस्कार आपको अपने घर से मिले हैं, स्कूल से मिले हैं, बड़ों से मिले हैं, आपने खुद अर्जित किए हैं, कहाँ से पाती हैं आप ये सब?
आ, शायद इसमें एक बहुत बड़ा हाथ मेरे स्कूल्स का था।
हम्म
आ, मैं कॉन्वेंट स्कूल्स में गई थी और वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा एक अच्छा इंसान बनाया जाता है।
हम्म
वहाँ पे सक्सेस पे और अचीवमेंट्स पे इतना गौर नहीं देते हैं, मोर लाइक आपकी पर्सनालिटी पे और आपके आपके सोचने के तरीके को वहाँ चेंज किया जाता है, specially when it comes to society.
हम्म
तो दूसरों के बारे में सोचना, और मेरे घर में मेरे पापा, मेरे मदर, मेरी दादी, मेरे कज़न्स, मेरा पूरा परिवार बहुत पॉजिटिव थिंकिंग और बहुत ऊंचा सोचने वाला, ऊंचा इन द सेंस कि you know दूसरों को पहले रख के एंड हमें नॉन सेल्फिश होना सिखाया गया।
हम्म
तो मैं जॉइंट फैमिली में थी बचपन में, तो सबसे पहले ये होता था कि आ, कोई भी चीज़ अगर आप लाते थे तो पहले आपको सबको बांटनी है और तभी आप उसे खुद के लिए यूज़ करेंगे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
जैसे मैं आज तक कोई भी चॉकलेट पूरी नहीं खा सकती हूँ, क्योंकि मुझे लगता है पहले मैं जाके दूसरों को दूँ फिर मैं उसमें से खाऊँ।
मतलब शेयरिंग और केयरिंग, ये चैप्टर तो हर बच्चा पढ़ता है, लेकिन आपकी तरह उसको शायद अपनी ज़िंदगी में उस तरह से हम लोग नहीं उतार पाते।
हमें नहीं, मुझे तो ये सिखाया गया है बचपन में।
जी, तो फिर ये जो आप कह रही हैं कि स्कूल्स का बहुत बड़ा योगदान रहा, ये बताइए कि अब अगर हम बात ये कर लें कि जब आप सिविल सर्विसेज में टॉपर बन गई, आपने सुना, उस वक्त क्या रिएक्शन था और सबसे पहले आपके जहन में क्या आया जब आपने ये खबर सुनी?
आ, मैं एक्चुअली काफ़ी देर तक नहीं मान पाई। मैं अपने फ्रेंड्स को यही बोला दोबारा चेक कर लो, तुम्हें पक्का विश्वास है तुमने ठीक से देखा है।
हम्म।
Roll number you know roll number पूछा कि क्या है, फिर मुझे याद आया नहीं मेरा ही है शायद।
<laughs>
आ, याद तो था नहीं, मुझे ये था कि मैं पास हो जाऊंगी इस बार क्योंकि मेरे पेपर बहुत अच्छे गए थे, पर टॉप करने का तो आप नहीं सोचते और ना मैंने सोचा था।
हम्म। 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 हम्म।
आ, क्योंकि ना हम यही सोचते हैं टॉपर तो कोई अलग से इंसान होते हैं, वो कुछ बहुत बड़ा करते होंगे, तो हाँ।
हम्म। हम्म। पता नहीं कितना पढ़ते होंगे। वैसे कितना पढ़ती थी आप?
अ, नहीं मैं मैंने इस बार तो बहुत ही कम पढ़ाई करी थी।
हाँ।
अ, मैंने अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में बहुत पढ़ाई करी थी, तो मेरा बेस वहाँ बन गया था।
हम्म। हम्म।
अ, उसके बाद मैंने थोड़ा ऐड ऑन ही किया है ओ, अ, बाकी के अटेम्प्ट्स में।
हम्म।
मतलब 2010 का जो मेरा अटेम्प्ट था उसमें मैंने बहुत पढ़ाई करी थी, उसके बाद इतनी नहीं करी। अ, इस बार तो बहुत ही कम करी थी। अ,
तो क्या कॉन्फिडेंस था अंदर से कि मतलब ये हो जाएगा?
हाँ, क्योंकि मैं एक चीज़ करी थी कि मैं अपनी गलतियों को एनालाइज़ कर लेती थी ऑनेस्टली कि मैंने क्या किया है।
हम्म।
जैसे सबसे बड़ी चीज़ है, अ, शायद मैं इस बार लकी भी थी क्योंकि मुझे क्वेश्चन के क्वेश्चन पेपर के सारे आंसर्स आते थे। ये कम होता है आपके साथ कि आपको पूरा क्वेश्चन पेपर आता हो।
हम्म। हम्म।
अ, एक दो टॉपिक्स को छोड़ के जो मैंने बिल्कुल नहीं छुए थे, मुझे ऑलमोस्ट सारा पेपर आता था।
हम्म।
तो वो जो हम करते हैं ना एग्ज़ाम में कि अ, कुछ तो लिख देंगे, नहीं भी आता है तो कुछ इमेजिन करके लिख दिया, मैंने वो बिल्कुल नहीं किया।
हाँ। हम्म।
और मैं इस बार सोच के भी गई थी कि मैं ये नहीं करूँगी क्योंकि पिछले साल मैंने ये सब काम किए थे, तो मुझे पता था कि ये गलती नहीं करनी चाहिए क्योंकि जो पढ़ रहा है वो आप उसकी इंटेलिजेंस को रिस्पेक्ट करो, आप मानो कि उसे भी आता है, तो आप उसे अगर कुछ अपनी you know झूठ बोल के हाँ हाँ नहीं ज्ञान दो।
हम्म। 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 ज्ञान कहते हैं ना हम लोग, ज्ञान ज्यादा ना दो उसे, है ना, उतना बताओ जितना आपको आता है और आप समझते हैं।
हाँ हाँ।
हाँ, तो उस उसके बाद इंटरव्यू भी बड़ा हवा होता है कि साहब सिविल सर्विसेज का इंटरव्यू बड़ा हवा होता है, बड़ी you know बड़ी तैयारियों के साथ जाना पड़ता है। आपने ऐसा कुछ तैयारी वैयारी की थी या ये बिल्कुल स्पॉन्टेनियस था?
नहीं, मैं तो इनफैक्ट मैंने दो हफ्ते की छुट्टी तो ली थी, पर उसमें मैंने बैठ के खूब किताबें पढ़ी थी और खूब नॉवल खूब इधर उधर घूमी थी और मुझे लगा दो हफ्ते पार्टी करने को मिल गए।
हाँ। हाँ, हाँ।
इनफैक्ट इंटरव्यू से पहली रात मुझे याद आया कल इंटरव्यू है, और मैंने एक दोस्त को फ़ोन करके कहा यार अभी तो मैंने कुछ पढ़ा ही नहीं है, बता दे प्लीज़ क्या पढ़ूँ।
ओहो।
पर ये था कि मेरे को अपना जो फॉर्म था वो पूरी तरह, उसमें मैंने कुछ झूठ नहीं लिखा था, तो उसमें से मुझे कुछ बनाना नहीं था कि मैं उसको याद करूँ, वो सब नेचुरल था, वो सब मैंने किया था, तो मुझे उस बारे में पूरी तरह पता था।
हम्म। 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 हम्म।
एंड बेसिक नॉलेज तो मुझे थी, आ, मतलब बेसिक सिस्टम्स की नॉलेज, बेसिक आसपास दुनिया में क्या है उसकी नॉलेज। पढ़ाई तो मैंने नहीं करी थी एंड इंटरव्यू से मुझे डर नहीं लगता है, तो आ,
क्यों नहीं लगता आपको डर?
क्योंकि मैं ये मानती हूँ इंटरव्यूअर आपको निकालने के लिए नहीं बैठा है, उसको आपको लेने का लेना है, उसे आपको उसे एक कारण देना है कि वो आपको निकाले। तो आपके ऊपर है आप अगर इंटरव्यू में फेल हो रहे हैं, इंटरव्यू की ये इंटेंशन नहीं है कि वो आपको निकालना चाहता है।
अच्छा। मतलब आपने फिर उसे कोई कारण नहीं दिया कि वो निकाल सके।
आ, मुझे पता नहीं, अभी नंबर नहीं आए हैं तो।
<laughs> ओके। अच्छा, तो ये अ, आपका अटेम्प्ट जो है वो अ, कितने नंबर वाला था? मतलब आप पहले भी अपीयर हो चुकी थी इस एग्जाम, तो कितनी कितने समय लग गया था ये क्या?
हाँ हाँ। आ, मैंने तैयारी 2010 में स्टार्ट करी थी, अर्ली 2010 में ही।
हम्म। अच्छा।
एंड uh, क्योंकि तब प्रिलिमिनरी एग्ज़ाम में ऑप्शनल आता था, तो 2010 बिगनिंग से मैं कर रही थी।
हम्म। हम्म।
एंड uh, उसके मैंने 2010 में बहुत तैयारी करी थी, फिर 11 का टाइम दिया था मैंने तैयारी से, 13 का दिया था और 14 का दिया था।
हम्म।
तो इतना मैंने 12 में नहीं करी थी because मैंने ये सोचा था जब मैं आई थी कि मैं दो अटैम्प्ट के बाद इसको नहीं दूंगी।
हम्म।
मेरा कॉर्पोरेट में जॉब बहुत अच्छा था, मुझे बहुत मज़ा आता था उस जॉब में और मेरी कंपनी बहुत अच्छी थी, कंपनी ने मुझे बहुत सपोर्ट भी किया था।
तो आ, मैंने ये सोचा था कि दो साल दूंगी। मुझे उम्मीद थी कि मेरा दो साल में अगर मैं सिंसियरली एफर्ट करती हूँ तो हो जाना चाहिए।
हम्म।
पर आ, मैंने ये तेरह और चौदह इसलिए दिया क्योंकि तब मैं कोर्ट केस लड़ रही थी और मेरे पास और कुछ करने को था नहीं।
हम्म।
मैं कंपनी नहीं ज्वाइन करना चाहती थी वापस कोई, क्योंकि आ, मैं ज्वाइन करती और बाई चांस कोर्ट का जजमेंट आ जाता तो मैं किसी कंपनी के साथ चीटिंग करती।
हम्म।
और मैंने एक दो इंटरव्यूज़ दिए थे शुरू में जब मुझे लगा कि कोर्ट केस शायद नहीं सॉल्व होगा, आ, तब मैंने इंटरव्यूज़ दिए थे।
हम्म।
पर मैंने जॉब फाइनल राउंड्स के टाइम तक जब मैं इंटरव्यू मेरे को कंपनी ऑफ़र दे रही थी एक, मैंने उनको मना कर दिया कि नहीं आप मुझे मत दीजिए।
वेट करूंगी मैं।
हाँ नहीं नहीं आ, मैं शायद आपके साथ चीटिंग करूँगी क्योंकि मुझे लग रहा है मेरा कोर्ट केस सॉल्व हो जाएगा।
हम्म। अच्छा, ये बताइए कि 2010 में जब आप क्लियर कर गई एग्ज़ाम और आप आईआरएस में चली भी गई, उसके उसके बाद क्या हुआ? क्यों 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 आपको नहीं दे रहे थे वो पोस्टिंग, क्या वजह थी उसकी?
हाँ, तो एक मेडिकल क्राइटेरियाज होते हैं पीएच कैंडिडेट्स के लिए अ, जो मुझे नहीं पता थे उस टाइम पे, क्योंकि आज तक हमेशा इंजीनियरिंग के एंट्रेंसेस में, एमबीए एंट्रेंसेस वगैरह में इनमें कोई क्राइटेरियाज नहीं होते थे।
हम्म। हम्म।
तो मैंने सोचा कि ये भी नॉर्मल ही होता है।
अच्छा।
वहाँ पे क्या है कि अ, इस पर्टिकुलर चीज़ में, सिविल सर्विसेज में दो क्राइटेरियाज इन्होंने बनाए हुए हैं। One is functional classification, the other is physical requirements. तो फंक्शनल क्लासिफिकेशन ये होती है कि आपकी क्या चीज़ अफेक्टेड है, आपकी एक टांग में प्रॉब्लम है, दोनों हाथों में प्रॉब्लम है, दोनों टांगों में प्रॉब्लम है, एक हाथ में प्रॉब्लम है, इस तरीके की बनाई है इन्होंने।
हम्म।
एंड दूसरी फिजिकल रिक्वायरमेंट्स हैं कि आप देख सकते हैं, लिख सकते हैं, भाग सकते हैं, सामान उठा सकते हैं, चल सकते हैं, बोल सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो आ, मेरा क्या था कि मैं फ़िज़िकल रिक्वायरमेंट सारी फुलफ़िल करती थी सब सर्विसेज के लिए, पर जिस आ, जो फंक्शनल क्लासिफिकेशन सर्विसेज ने ली थी अपने अपने लिए, मैं उनमें सिर्फ एक आईएएस की क्लासिफिकेशन में फ़िट होती थी और किसी में नहीं होती थी।
हम्म। अच्छा, तो कौन सी ऐसी चीज़ थी जिसमें वो आपको फिट नहीं मान रहे थे?
मेरी बोथ आर्म्स अफेक्टेड हैं और एक्चुअली मुझे स्कोलियोसिस है।
हाँ। हाँ।
स्कोलियोसिस तो कैटेगरी ही नहीं है, और उसके अलावा मेरी आर्म्स में प्रॉब्लम्स हैं, तो वो भी उनके क्ला, उसकी क्लासिफिकेशन सिर्फ एक आईएएस जॉब के लिए थी और किसी के लिए नहीं थी।
हाँ।
तो या तो मैं आईएएस बनती या मैं कुछ नहीं बनती। एंड ये not just मेरी आ, स, मतलब सिविल सर्विसेज में था, ये सारी group B, group C, group D सब सर्विसेज के लिए है।
अच्छा। अच्छा, ये कैस क्या बात हुई? मतलब ये बात अपने आप में बहुत समझ नहीं आती।
हाँ हाँ, पता नहीं, सिर्फ आ, मेरी क्लासिफिकेशन आईएएस की जो कैडर कंट्रोलिंग अथॉरिटी है उसने एक्सेप्ट करी है, बाकी किसी ने नहीं करी है।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो ये नीचे तक किसी सर्विस में अलाउड नहीं है।
ओह! अच्छा, फिर आप फिर क्या हुआ?
फिर आ, मेरे पेरेंट्स ने सोचा कि हम कोर्ट जाएंगे और वो करेंगे।
हम्म।
एक साल तक तो हम डिपार्टमेंट्स में ही पूछते रहे कि क्या हो रहा है।
हम्म।
अब अ, उनके यहाँ ये है कि रूल है तो उनको रूल फॉलो करना होता है, वो रूल से बाहर नहीं जा सकते।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने तो रूल के हिसाब से वो किया, एक साल तक वो ट्राई करते रहे कि क्या कुछ और हो सकता है, इसमें कुछ और प्रेसिडेंस है, कुछ और तरीका है, पर नहीं मिला उन्हें।
हम्म।
तो उन्होंने 2012 में मेरा कैंसिल कर दिया।
अच्छा।
एंड मैं उस टाइम पे तैयारी करी थी तो 2011 के अटेम्प्ट की, पर आ, मेरे पास बाकी कैंडिडेट्स के फ़ोन आते थे कि हमारे साथ भी ऐसा हुआ है पहले एंड हम भी ऐसे प्रॉब्लम्स में फंसे हुए हैं, तो आप क्या कर रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड मैंने एक चीज़ रियलाइज़ करी कि मेरे पास फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे बट बाकी किसी के पास नहीं थे।
हम्म। हम्म।
तो मैंने सोचा कि ठीक है, अब हम कोर्ट में चले जाते हैं, क्योंकि शायद मेरे जजमेंट से बाकी किसी को भी जजमेंट उनको सर्विस मिल पाए।
हम्म। हम्म।
आ, ऐसा नहीं हुआ, लोग आज भी फाइट कर रहे हैं सिस्टम से, बट uh, मैं
हम्म। लेकिन आप लगभग डेढ़ साल बाद कैट ने आपके पक्ष में फैसला दिया और आप वहाँ पे, लेकिन बाकियों के साथ ऐसा अभी भी नहीं है।
अभी नहीं हुआ है।
एक छोटा सा ब्रेक ले लेते हैं ईरा, और Ira Singhal हमारे साथ हैं, आईएएस की टॉपर हैं इस बार की, और कुछ परेशानियों का जिक्र भी वो कर रही हैं और इसके लिए फाइट करना चाहती हैं अब इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में आके। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं और तुरंत हाजिर होते हैं। आप देखते रहिए Tejasvini. Tejasvini में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हमारे साथ Ira Singhal है। Ira Singhal का नाम से हम सब देशवासी परिचित हैं। कौन है Ira Singhal, आज ये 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 बात आ रही है। लेकिन ईरा, ये बताइए कि जैसे आप ब्रेक पे जाने से पहले बता रही थी कि बहुत सारे आपके जैसे लोग हैं जो अभी भी कहीं ना कहीं स्टक हुए हुए हैं सिस्टम के साथ, समझौता करके बैठे हुए हैं। अब आप जबकि इस सिविल सर्विसेज में आ गई, अब आप ऑप्ट करेंगी आईएएस में आप जाएंगी, तो फिर उसके बाद किस तरह से अपनी इस इस मुहिम को आगे बढ़ाना चाहती है?
हाँ। uh, मैं इनफैक्ट uh, इस समय भी मिल रही हूँ डिपार्टमेंट ऑफ डिसेबिलिटी से, मेरी कल मीटिंग हुई थी।
हम्म।
uh, मेरी department of personnel and training से मीटिंग हुई है। uh, मैं इन लोगों मैंने इनको प्रपोजल्स दिया है कि ये रिवाइज़ किया जाए, तो उस पर अभी काम होपफुली स्टार्ट हो जाएगा एंड हो रहा है।
हम्म।
एंड जो मेरे साथ हुआ और जो मुझे पता है बहुत लोगों के साथ हो रहा है, वो आगे किसी के साथ ना हो, एंड जिनके साथ अभी जिनके केसेस अभी फंसे हुए हैं उनके केसेस सॉल्व हो जाएं, ये पहला स्टेप है। मैं अब इस पे मेहनत कर रही हूँ।
जी, तो अब ये तो मुहिम है जो आपकी ज़िंदगी भर आपके साथ साथ चलेगी। लेकिन ये बताइए कि अब जबकि आपने ये ये चीज़ अचीव कर ली है, आप आपके जो घर में हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं, वो क्या सोचते हैं अपनी होनहार बिटिया के बारे में? कैसा लगता है उन्हें?
I think मेरे पेरेंट्स को भी कहीं पे तो ये है कि इसी ने किया है, क्योंकि uh, मैं इंटेलिजेंट थी बचपन से बहुत, पर मैं कभी पढ़ी नहीं।
हम्म।
मेरी मम मेरी मम हाँ आ, नहीं, मैं आ, कभी बहुत अच्छे नंबर भी नहीं आए, इसलिए सिक्स क्लास तक मम्मी पढ़ाती थी, तब नंबर आ जाते थे।
अच्छा, बिना पढ़े ही आप? हाँ? अच्छा। हाँ।
उसके बाद से मैंने खुद मेरे ऊपर मम्मी लोगों को, मम्मी काम में काफ़ी बिजी हो गई तो पढ़ाई मेरे ऊपर आ गई, तब मैंने कुछ नहीं किया।
हम्म। हम्म।
तो उसके बाद से मैं पास तो हो जाती थी ठीक ठाक, पर हाँ, पढ़ाई कभी की नहीं, क्योंकि अपने आप कौन बच्चा पढ़ता है।
<laughs> बिल्कुल धकेलना पड़ता है। <laughs> अच्छा, ये बताइए कि पढ़ाई के दौरान, कॉलेज के दौरान जिस तरह की अक्षमताओं से आपने संघर्ष किया, आपने जूझा, उन्हें ओवरकम किया, किस तरह की मुश्किलें फेस करनी पड़ती हैं, किस तरह की? और ख़ास तौर से हम जानते हैं कि एक तो शारीरिक अक्षमता और ऊपर से एक महिला होने के लिए वो डबल हो जाती है, ऐसा ऐसा कहा जाता है। आप, आप आपका ये ये जो जो संघर्ष रहा ज़िंदगी का, उसके बारे में हमें कुछ बताइए।
अ, मुझे एक्चुअली मेरे को कभी नहीं लगा कि मेरे में कोई प्रॉब्लम है या मैं किसी चीज़ में कम हूँ या मैंने अ, मुझमें कोई कमी है, और वो मैं आज भी नहीं सोचती। इसलिए शायद मुझे अ, कुछ इसमें बड़ा नहीं लग रहा है।
हम्म।
अ, हाँ, मुझे इसमें कुछ बड़ा नहीं लग रहा है कि अ, कुछ हुआ हो या कुछ मैंने किया हो, क्योंकि मैंने कभी माना ही नहीं मेरे में कोई कमी है।
आपको लगता है कि सब कुछ नॉर्मल है? हम्म।
और मेरे घर वालों ने मुझे यही सिखाया है कि तुम में कोई कमी नहीं है, अगर तुम डिफरेंट दिखते हो या डिफरेंट वो है तो इसमें क्या फ़र्क पड़ता है। दुनिया में सबको कोई प्रॉब्लम होती है, on surface, behind the scenes. किसी बच्चे के माँ बाप नहीं है उसको ज़्यादा प्रॉब्लम है एज़ कम्पेयर टू मुझे जो है। अ, तो मैंने कभी नहीं माना कि मेरे में कोई प्रॉब्लम, मुझे कोई प्रॉब्लम्स हैं। एंड uh, इस वजह से मेरे को वो प्रॉब्लम, एंड शायद मुझे ऐसा लगता है कि आप जो मानते हैं, दुनिया, आप जैसा अपने आप को देखते हैं दुनिया भी आपको वैसे ही देखती है।
हम्म।
तो मेरे साथ हमेशा ऐसा ही हुआ है कि मेरे आसपास के लोगों ने भी मुझे हमेशा ऐसे ही ट्रीट किया है कि ये कोई डिफरेंट वो नहीं है। हाँ, पर एक लड़की होने की वजह से मुझे प्रॉब्लम्स आई हैं और जो मेरी सारी लड़कियों जो सहेलियाँ हैं उनको आई हैं।
जैसे?
हमारी सोसाइटी में लड़के ये मानते हैं कि वो लड़के हैं तो वो सुपीरियर हैं, और उनको बचपन से यही सिखाया गया है, तो उनका भी ये शायद फॉल्ट नहीं है।
हम्म।
कभी आप एनालाइज नहीं करते हो कि आप कैसे बिहेव कर रहे हो। तो आ, हमारे यहाँ ये होता है लड़के हैं तो they are more capable, ये तो नेचुरल है।
हम्म।
शायद पढ़ाई में वो मान लेते हैं कि लड़कियाँ बेटर होंगी क्योंकि चलो लड़कियाँ ज़्यादा एफर्ट करती हैं, लड़कियाँ ज़्यादा हाँ, ज़्यादा सिंसियर है ना, तो इसलिए ठीक है हम उन्हें ये दे देते हैं।
हम्म। लगी रहती हैं, ज़्यादा सिंसियर होती हैं, हाँ। हम्म।
बट उसके अलावा जब भी कोई काम करने की बात आती है, कभी नहीं माना जाता कि लड़कियाँ लड़कों जितनी केपेबल हैं उतना ही प्रैक्टिकली सोच सकती हैं, उतना ही सेंसिबली बिहेव कर सकती हैं, उतना ही केपेबली कोई काम निपटा सकती हैं। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है। आ, मैं अपने इंजीनियरिंग कॉलेज में दो साल हॉस्टल प्रेसिडेंट थी। आ, उस टाइम तक मैं पहली थी ऐसी कि जो दो साल कंटिन्यूस हॉस्टल प्रेसिडेंट थी। मेरे टीचर्स ने, काफ़ी टीचर्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया है। काफ़ी टीचर्स ने मुझे इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दी जो लड़कों को मिलती थी, एंड इनफैक्ट काफ़ी टीचर्स ने एनकरेजिंग अपॉर्चुनिटीज़ दी थी।
हम्म।
बट कुछ टीचर्स ऐसे भी थे जिन्होंने ये कहा, अरे तुम लड़कियां हो, तुम लोग क्यों ये कम, काम कर रही हो, तुम्हें शादी करके घर जाना है, तुम ऐसे करोगी।
हम्म। हम्म।
जैसे हम आ, कभी कोई चीज़ ऑर्गेनाइज़ करने की कोशिश करते और टीचर्स कहते नहीं नहीं छोड़ दो, तो हम उनको से कहते नहीं सर हम करना चाहते हैं, तो वो कहते अरे तुम लड़कियां हो, तुम ऐसे शादी जाके उस घर में क्या करोगी।
तो लड़कियों के लिए ना एक कैटेगरी बनी हुई है कि तुम्हारी सारी लाइफ सिर्फ इस बात पे बेस होनी चाहिए कि तुम शादी करके दूसरे घर जाओगी एंड वहाँ तुम्हारा बिहेवियर ये हो।
वो हाँ, मतलब आपका एम एक सेट कर दिया जाता है और वो बस वहीं तक है। अच्छा ईरा, ये बताइए कि पढ़ाई के साथ साथ और आ, क्या कुछ हॉबीज़ रखती हैं, क्या कुछ शौक रखती हैं आप, क्या कुछ करती हैं अपने खाली वक्त में? आ, मतलब देखने वालों को लग सकता है कि साहब, वैसे तो आपने बताया कि पढ़ाई में आप बहुत अच्छी नहीं थी, अच्छी थी, पास होती थी ठीक ठाक नंबरों से, लेकिन लगता है कि ये तो शायद चौबीस घंटे यही करती होंगी, शायद और कुछ करती नहीं होंगी।
हाँ। नहीं।
बताइए आपकी क्या कुछ हॉबीज़ हैं, क्या करती हैं आप अपने खाली वक्त में?
अम, मेरे पास बहुत खाली वक्त होता है, तो एक चीज़ है कि मैं खाली वक्त में बैठ के अ, अपनी सिचुएशंस को नहीं सोचती हूँ, जो मोस्टली लोग करते हैं।
हम्म।
मेरे को काफ़ी काफ़ी मैसेजेस आ रहे हैं, लोग कह रहे हैं कि हम मोटिवेटेड कैसे रहें, तो मैं उस पर यही कहना चाहूँगी कि आप खाली वक्त जो है उसको प्रोडक्टिवली यूज़ करिए, जो करना वो करिए, अपने बारे में बैठ के मत सोचिए।
हाँ।
जितना आप अपने बारे में सोचेंगे उतना ही आपको अपने बारे में चीज़ें नेगेटिवली अगर आप सोचेंगे तो नेगेटिव दिखेंगी। हाँ, अपने एक्शंस को ज़रूर एनालाइज करिए कि मैंने ऐसा क्यों किया, और अपने आप से सच बोलिए, दुनिया से बोलिए ना बोलिए, अपने आप से तो सच बोलिए।
हम्म। हम्म।
एंड uh, मैं वैसे पर्सनली बहुत नॉवेल्स पढ़ती थी। मेरे पापा ने बचपन में मेरे बहुत नॉवेल्स फाड़े हैं।
अच्छा।
इनफैक्ट uh, एक नॉवल था मेरा जो मेरा उस टाइम पे फेवरेट था, वो मैं लाइब्रेरी से लाई थी, मैं किताब में पढ़ रही थी, पापा ने उसे फाड़ दिया था।
हम्म। मतलब किताब के अंदर रख के, है ना?
हाँ हाँ, तो पापा ने उसे फाड़ दिया था और मैंने उसे बड़े टेप वेप लगा के फिर लाइब्रेरी में दिया था।
वो तो सब लोग करते हैं।
मुझे याद है मेरी लाइब्रेरियन बहुत अच्छी थी, उन्होंने आ, कुछ कहा नहीं क्योंकि मैंने उसे बहुत अच्छे से टेप किया था, बट हाँ ऐसा हुआ था।
हाँ हाँ। हम्म। हम्म।
आ, और आ, मुझे कुकिंग का शौक़ है, डांस मैं बचपन से करती आ रही हूँ, मैंने स्टेज पे काफ़ी किया है, थिएटर मैंने बहुत किया है।
हम्म।
आ, मुझे ट्रैवलिंग का बहुत ज़्यादा शौक़ है, जैसे ही मौका मिलता है आ, मैं सूटकेस उठा के चलने को तैयार रहती हूँ। मुझे पिक्चरों का शौक़ है, म्यूज़िक का।
मूवीज़ देखती हैं आप?
हाँ।
कौन सी मूवीज़ आपको ज़्यादा पसंद आती हैं?
आ, ऐसा कुछ नहीं है, मैं सब देख लेती हूँ।
एंटरटेनमेंट, मसाला?
नहीं, मैं स्लैपस्टिक कॉमेडी कम देखती हूँ।
हम्म।
uh, मुझे थोड़ी you know dialogue based comedy in the sense situational comedy ज़्यादा पसंद आती है रादर देन वो। एंड मुझे एक्शन इतना पसंद नहीं होता है because violence मुझे पसंद नहीं है।
हम्म।
बट हाँ, generally I watch whatever I can get my hands on.
And you watch TV also?
मैं to be honest Hindi serial तो नहीं देखे हैं मैंने पिछले कोई बीस साल में, uh, पर हाँ मैंने इंग्लिश सीरियल्स बहुत देखे हैं, तो वो मैं बहुत ज़्यादा देखती हूँ।
हम्म। और ज़ाहिर है मेरे ख्याल से खबरों के चैनल्स तो आप देखती ही होंगी कि नहीं?
uh,
नहीं।
ना, नहीं देखती मैं टीवी, क्योंकि हम लोग थोड़ा किताबों से और एनालिसिस की न्यूज़ होती थी तो वो मैं उससे करती थी।
<laughs> इतना नहीं देखती। ओके। हाँ।
फिर इंजीनियरिंग हॉस्टल में अखबार पढ़ते थे हम, टीवी तो था नहीं, तो टीवी चैनल्स छूट, टीवी की थोड़ी आदत कम हो गई थी।
हम्म। हम्म।
मैं इकलौती चीज़ जो देखती हूँ टीवी पे वो फुटबॉल है।
हम्म। अच्छा ये बताइए कि जैसे कहते हैं ना कि जब सिविल सर्विसेज में आप जाते हैं, नई नई आपकी पोस्टिंग्स होती हैं, उसके बाद भी अ, बहुत सारे प्रेशर्स आते हैं, बहुत सारे दबाव पड़ते हैं, जिसकी वजह से कई बार ऐसा होता है कि लोग कॉम्प्रोमाइज़ भी करते हैं, झुक जाते हैं। आप अपने आप को उन सब चीज़ों के लिए किस तरह से तैयार कर रही हैं या आप किस तरह से देख रही हैं अपने आगे के सफ़र को?
आ, मुझे लगता है कॉम्प्रोमाइज़ नेसेसरली हमें करने की ज़रूरत नहीं होती है।
हम्म।
हम अगर अपना पॉइंट ठीक से रखें और हमारा पॉइंट अगर सही है तो आ, मुझे नहीं लगता कोई भी ये चाहता है कि वो गलत काम ही करे।
हम्म।
तो आ, मैं नेसेसरली कॉम्प्रोमाइज़ तो नहीं सोच रही हूँ कि करना पड़ेगा मुझे।
हम्म।
आ, मुझे लगता है मिड पाथ हर चीज़ में होता है एंड एक ऐसा पाथ होता है जो सबके लिए प्रैक्टिकल हो, सबके लिए एप्लीकेबल हो और जो शायद ठीक से इम्प्लीमेंट हो सके, तो मैं उस चीज़ पे वो करूँगी।
हम्म।
आप अगर आप अगर सामने वाले को गलत मान के उसकी बात सुनेंगे तो ही आपको गलत लगेगी, पर आप अगर दूसरे का व्यू पॉइंट देख के चीज़ को एनालाइज करेंगे तो शायद आपको कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है कोई चीज़, फिर वो सबके भले के लिए हो जाती है।
तो ये जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं और कई बार कहा जाता है कि जिस तरह की पोस्टिंग्स आपको मिलती हैं, ऐसे ऐसे एरियाज़ में आप लोग जाते हैं, वहाँ पर काफ़ी कुछ अकेले संभालने के लिए बहुत ज़्यादा आपको मेंटली भी स्ट्रांग होना पड़ता है। हम तो देख रहे हैं कि आपको वो तो ट्रेनिंग कूट कूट कर मिली हुई है, अ, लेकिन फिर भी ये जो एक एक मेंटल लेवल पर एक तैयारी जिसको हम कहते हैं, अ, उस उस उसके बारे में आप क्या सोचती हैं? कितना कितना मेंटली आप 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 तैयार हो पाती हैं ऐसी चीज़ों के लिए?
एक्चुअली मैं सिविल्स में आई एमबीए करने के बाद इसलिए थी क्योंकि मैंने ऐसा हैंडल कर लिया था लाइफ में और मैंने बहुत प्रेशर्स कर लिए थे अपने जॉब में हैंडल एंड अकेले ही किए थे क्योंकि uh, उस टाइम पे मेरे कोई बॉस नहीं थे, तो सारे प्रोजेक्ट्स जो थे वो मेरे को खुद अकेले करने थे अपने। एंड मैंने अपने आप को क्राइसिस सिचुएशंस में देख लिया था कि मैं कैसे रिएक्ट करती हूँ, because मुझे ये पता था कि I can not fail at this job. इस जॉब पे फेल होने से आप नॉर्मल जॉब में, कॉर्पोरेट में फेल होते हैं तो ज़्यादा फ़र्क आपको पड़ता है, थोड़ा फाइनेंशियल लॉसेज होते हैं, इसमें लोगों की लाइफ्स इफेक्ट होती हैं।
हम्म, हम्म।
तो I was very very clear कि मैं इस जॉब में तब तक नहीं आऊँगी जब तक मैं एक्चुअली कुछ इतनी स्ट्रांग ना हो जाऊँ कि मैं इसे जस्टिस दे पाऊँ, इस जॉब को जस्टिस कर पाऊँ।
हम्म। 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 अच्छा ये बताइए, बहुत सारे लोग हैं जो कि एस्पिरेंट्स हैं, सिविल सर्विसेज में जाना चाहते हैं, आ, कमरे किराए पर लेकर अपने घरों से दूर बड़े-बड़े शहरों में, दिल्ली में आके बैठते हैं, पढ़ते हैं, बहुत सारी जगह कोचिंग लेते हैं। अ, ऐसे एस्पिरेंट्स के लिए आप क्या टिप्स देना चाहेंगे अपनी तरफ से?
आ, मैं ये कहूँगी अगर आप पढ़ रहे हो तो किसी को दिखाने के लिए मत पढ़ो, अपने लिए पढ़ो। आप जेन्युइनली ये चीज़ करना चाहते हो तो करो। आप किसी के प्रेशर में आके नहीं कर सकते। आपके घर वालों ने बोला है या आपके फ्रेंड्स हैं या आप कुछ प्रूव करना चाहते हैं, आप उसके लिए मत करिए। आप अपने लिए पढ़ाई कीजिए, सिंसियरली पढ़ाई कीजिए। खाली किताबों के आगे बैठिए मत। मैं कभी नहीं बैठी और मुझे मुझे नहीं लगता कि किताब के आगे बैठने से बिना उसे पढ़े आपके दिमाग में कुछ जा रहा है, आप सिर्फ टाइम वेस्ट कर रहे हैं।
हम्म।
तो और इसे ज़िंदगी और ज़िंदगी की सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ मत बना लीजिए। ये एक एग्ज़ाम है, आप इसे एक एग्ज़ाम की तरह लीजिए। ये आपकी लाइफ को और आपने आप जो अचीव करेंगे उसे डिफ़ाइन नहीं करता है। तो वो डेफिनेशन आप इससे नहीं ढूंढ सकते। तो जब तक आप इसको एक नॉर्मल एग्ज़ाम की तरह, एक स्टेप ऑफ योर लाइफ की तरह नहीं लेते, आप आ, शायद मुश्किल है आपके लिए।
मुश्किल है, मुश्किल है। अच्छा, जैसे कि आपने शुरू में कहा था कि ये तो पहला स्टेप है, मुझे ज़िंदगी में बहुत कुछ करना है। क्या एम्बिशन है अब लाइफ में?
मैम मैं सर्विसेज में आई ही इसलिए थी कि मुझे सोशल सर्विस करनी थी मेनली, अपने डिसएडवांटेज सेक्शंस, लड़कियों के लिए, बच्चों के लिए, डिसेबल्ड लोगों के लिए, आ, इन सब के लिए सिस्टम में रह के सिस्टम के साथ काम करना था ताकि इनकी लाइफ पे इफेक्ट पड़ पाए।
हम्म। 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 हम्म।
एंड वो मेरा अभी भी एम है।
हम्म।
इंडिया ही नहीं, मैं वर्ल्ड लेवल पे करना चाहूँगी।
हम्म।
तो दैट इज़ माई एम.
हाँ।
ये एग्ज़ाम तो मुझे सिर्फ वो प्लेटफॉर्म दे रहा है, तो मैंने इसको सिर्फ उसी तरह से देखा था हमेशा कि आ, मैं अगर कुछ करना चाहती हूँ तो मुझे यहाँ सिर्फ इसलिए आना था कि ये प्लेटफॉर्म है मेरे लिए वो करने का।
जी, और हमें लगता है कि इस मंच से अब आप आगे बढ़ेंगी और रास्ता दिखाएंगी और जो संघर्ष आपने किया है वो संघर्ष दूसरों को ना करना पड़े, उसके लिए आप ज़रूर कोशिश करेंगी। बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुभकामनाएं Ira Singhal आपको।
Thank you so much ma'am, thank you.
तो ये थी Ira Singhal जिनसे हम प्रेरणा ले सकते हैं किसी भी वक्त। अगले हफ्ते एक नई Tejasvini से हम आपकी मुलाकात कराएंगे। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार।